हम जनमदीन पर आई थे, we had come at birthday, क्या मैं पूछ सकती हूँ क्यों, may I ask you why? क्या मैं पूछ सकती हूँ क्यों, may I ask you why? वह अपना समय व्यर्थ करता है, he wastes his time, वह अपना समय व्यर्थ करता है, he wastes his time, कभी तू मेरी सुन लिया करो, do ever listen to me, कभी तू मेरी सुन लिया करो, do ever listen to me, जब तक आप ना चाहें, आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, you don't need to go unless you want to go. मैंने अपना मन बना लिया है सिंगापूर जाने का, I have made up my mind to go to Singapore. मैंने अपना मन बना लिया है सिंगापूर जाने का, I have made up my mind to go to Singapore. मैं कल पढ़ाई करते करते सो गया, I fell asleep while studying yesterday. मैं कल पढ़ाई करते करते सो गया, I fell asleep while studying yesterday. घर का काम करते करते वा ठक गई, she got tired while doing household work. घर का काम करते करते वा ठक गई, she got tired while doing household work. रवी भागते भागते गिर गया, रवी फिल while running, बलकि मैंने उसे रुपए दिये, I rather give her money, बलकि मैंने उसे रुपए दिये, I rather give her money. उल्टा मैंने उसको खाना खिलाया, I rather fed him, उल्टा मैंने उसको खाना खिलाया, I rather fed him. उसे एक laptop दिल्वा दो, गिट हर अ लपटाप, उसे एक laptop दिल्वा दो, गिट हर अ लपटाप. अगर तुम मुझे से मिलोगे तो मैं तुम से धहर सारी बाते करूंगा, When you meet me, I will talk to you a lot अगर मैं अमीर आदमी बन गया तो एक घर खरीदूंगा If I become a rich man, I will buy a house अगर मैं अमीर आदमी बन गया, तो एक घर खरीदूंगा If I become a rich man, I will buy a house मैं दो दिन में इंटर्व्यो के लिए जाऊंगा I will go for an interview in two days मैं दो दिन में इंटर्व्यो के लिए जाऊंगा I will go for an interview in two days क्या तुम शाम को आऊगे Will you come in the evening मैं उसकी फाल तू बातों से छुटकारा पाना चाहता हूं I want to get rid of his useless dog मैं उसकी फालतू बातों से छुटकारा पाना चाहता हूँ I want to get rid of his useless dog जितना हो सके उतने घंटे पढ़ो Read as many hours as you can जितना हो सके उतने घंटे पढ़ो Read as many hours as you can अपना मेसेज जादा से जादा लोगों तक फैलाएं Spread your message to as many people as you can अपना मेसेज जादा से जादा लोगों तक फैलाएं Spread your message to as many people as you can हमें बाहर गए काफी समय हो गया है It has been a long time since we went out मैं अपनी पढ़ाई पूरी करना चाहती हूँ I wanted to complete my studies मैं अपनी पढ़ाई पूरी करना चाहती हूँ I wanted to complete my studies जितना तुम जानते हैं उतना बताओ Tell me as much as you know जितना तुम जानते हैं उतना बताओ Tell me as much as you know बड़े भाई होने के नाते तुम्हें उसका ध्यान रखना चाहिए Being the elder brother you should take care of him मुझे पता है तुम आईसक्रीम के पीछे पड़े हो I know you are after ice cream मुझे पता है तुम आईसक्रीम के पीछे पड़े हो I know you are after ice cream पानी की बोतल भदो Fill up the water bottle तुमने shirt का गला उल्टा पहन लिया है You are wearing your shirt back to front तुमने shirt का गला उल्टा पहन लिया है You are wearing your shirt back to front यह खजूर बहुत मीठे अस्वादिस्ट है These dates are sweet and delicious यह खजूर बहुत मीठे अस्वादिस्ट है These dates are sweet and delicious मैंने एक बच्चे को जोर से रोते हुए सुना I heard a child sobbing loudly मैंने एक बच्चे को जोर से रोते हुए सुना I heard a child sobbing loudly तुम्हें ये पेन मुबाइल के साथ मिलेगा तू यू विल गिर्ट दस पेन अलाउंग दा मुबाइल दू टूर्ड औड गिर्ड दस पेन अलाउंग दा मुबाइल रोड के कि एक टुर्ड खड़ा है A truck is parked alongside the road तोट के किनारे एक truck खड़ा है A truck is parked alongside the road इस मामले में मैं रवी की साथ हूँ I am with Ravi in this matter मैं शनिवा तक वहाँ था I was there until Saturday मैं शनिवार तक वहाँ था I was there until Saturday मुझे बुलाए जाने के बावजीद भी मैं पार्टी में नहीं जाओंगा I won't go to the party even though I was invited मुझे बुलाए जाने के बावजीद भी मैं पार्टी में नहीं जाओंगा I won't go to the party even though I was invited यदि आप टाक्सी भी ले लेतें तब भी आपकी ट्रेन छूट जाएगी Even if you take a taxi you will still miss your train यदि आप टाक्सी भी ले लेतें तब भी आपकी ट्रेन छूट जाएगी Even if you take a taxi you will still miss your train अप रात का भोजन कब करते हैं? When do you have your dinner? देखते ही देखते वह गायब हो गया He disappeared in no time देखते ही देखते वह गायब हो गया He disappeared in no time अगर मेरा बस चले तो मैं पूरा दिन काम नहीं कलता If I had my way I would not work the whole day वह खाता का खाता रह गया He remained eating कोई भी उसे चू सकता है Anybody can touch it कोई भी उसे चू सकता है Anybody can touch it कोई भी यहां बैठ सकता है Anybody can sit here कोई भी यहां बैठ सकता है Anybody can sit here कोई न कोई यहां आ रहा है Someone or the other is coming here कोई न कोई यहां आ रहा है Someone or the other is coming here तुम्हारे कहने पर वहां जा रहा हूं I am going there on your behest मैंने तुम्हारे कहने पर वहां जा रहा हूं She usually comes here आम तौर पर वह यहां आती है She usually comes here हम अक्सर एक साथ खाना खाते हैं We often eat food together वह बहुत बातुनी है She is too talkative वह बहुत बातुनी है She is too talkative उसके पास बहुत ज़्यादा ग्यान है He has too much knowledge वह इतना कमजोर है कि चल नहीं सकता He is too weak to walk वह इतना कमजोर है कि चल नहीं सकता He is too weak to walk चाय इतनी गर्म है कि उसे पिया नहीं जा सकता She is too hot to drink चाय इतनी गर्म है कि उसे पिया नहीं जा सकता Tea is too hot to drink यह इतना भारी है कि इसे उठाया नहीं जा सकता This is too heavy to pick up मुछे नहीं पता कि कि क्या खाऊं और क्या ना खाऊं I don't know what to eat and what not to eat मुझे नहीं पता कि क्या खाऊं और क्या ना खाऊं I don't know what to eat and what not to eat वह मुझे गलस समझ रहा है He is taking me wrong वह मुझे गलस समझ रहा है He is taking me wrong चिंता करने की जरूरत नहीं है मैं आ जाओंगा Needless to worry, I will come चिंता करने की जरूरत नहीं मैं आ जाओंगा Needless to worry, I will come वैसे तो मैं वहां जाना नहीं चाहता था Although I did not want to go there वैसे तो मैं वहां जाना नहीं चाहता था Although I did not want to go there ज्यादा दिर मत खड़े रहो Don't stand for long ज्यादा दिर मत खड़े रहो Don't stand for long उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था She should not have done that उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था She should not have done that अब तक तो सभी आ गए होंगे Everyone must have come by now अब तक तो सभी आ गए होंगे Everyone must have come by now अब तक तो class खत्म हो गया होगा The class would be over by now अब तक तो class खत्म हो गया होगा The class would be over by now मैं आपके बिर्थडे पार्टी में वहां होती लेकिन मैं बीमार थी I would have been there for your birthday party But I was sick मैं आपके बिर्थडे पार्टी में वहां होती लेकिन मैं बीमार थी I would have been there for your birthday party But I was sick वो लोग होटल पहुंच चुके होंगे तुम कल अपने गाउं पहुंच चुके होगे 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 क्या तु मुझे काल कर रही थी वर यू कालिंग में क्या तु मुझे काल कर रही थी वर यू कालिंग में देखते ही देखते तुमने हसना शुरू कर दिया You started laughing in no time सब्जी खरीदने के तुरांट बाद उसे पकाने का परियास करें Try to cook a vegetable soon after you buy it सब्जी खरीदने के तुरांट बाद उसे पकाने का परियास करें Try to cook a vegetable soon after you buy it वह फिर भी मेरे पास नहीं आता है He still doesn't come to me वह फिर भी मेरे पास नहीं आता है He still doesn't come to me वह बीमार है फिर भी काम कर रही है She is sick but still working वह बीमार है फिर भी काम कर रही है She is sick but still working यही तो उसे पहनना था This is what she had to wear यही तो उसे पहनना था This is what she had to wear यही तो मुझे उसे दिखाना है This is what I have to show her यही तो मुझे उसे दिखाना है This is what I have to show her रवी ने गास चालू छोड़ दिया है रवी ने गास चालू छोड़ दिया है उसने एसी चालू छोड़ दिया है पेर से आम तोड़े जा रहे है कई शहरों में वोट दाले जा रहे है कई शहरों में वोट दाले जा रहे है किसी आर के उपर निर्भा रहना मेरे लिए मुश्किल है It's hard for me to depend on somebody else किसी आर के उपर निर्भा रहना मेरे लिए मुश्किल है It's hard for me to depend on somebody else ये तुम्हारे दिमाग में कैसे आया How did it cross your mind? ये तुम्हारे दिमाग में कैसे आया How did it cross your mind? क्या तुम मेरे साथ चल रहे हो Are you coming with me? क्या तुम मेरे साथ चल रहे हो Are you coming with me? तुम कितने बज़े उठते हो At what time do you get up? तुम कितने बज़े उठते हो At what time do you get up? ये खुशी के आंसु है These are the tears of joy ये खुशी के आंसु है These are the tears of joy तुम्हारे अंदर सकरात्मक भाव की कमी है You lack positive vibes तुम्हारे अंदर सकरात्मक भाव की कमी है You lack positive vibes वो हमेशा की तरह मेरे पास आया He came to me as usual वो हमेशा की तरह मेरे पास आया He came to me as usual क्या वहाँ कुछ चल रहा है? Is something going on there? क्या वहाँ कुछ चल रहा है? Is something going on there? मुझे वहाँ जाना चाहिए I should go there उसे मुझे बताना चाहिए था He should have told me उसे मुझे बताना चाहिए था He should have told me वो चुप-चाप कमरे में घोस गई She tiptoe into the room वो चुप-चाप कमरे में घोस गई She tiptoe into the room जो भी हो मुझे बताते रहना Please keep me in the loop जो भी हो मुझे बताते रहना Please keep me in the loop वो सुबह से घूम रही होगी She will have been walking since morning वो सुबह से घूम रही होगी She will have been walking since morning वे चार दिन से यह काम कर रहे होंगी They will have been doing this work for four days वे चार दिन से यह काम कर रहे होंगी They will have been doing this work for four days तुम होते कौन हो मुझे ग्यान देने वाले Who are you to give me knowledge? तुम होते कौन हो मुझे ग्यान देने वाले Who are you to give me knowledge? मैं सही से सो नहीं पाया I did not sleep well मैं सही से सो नहीं पाया I did not sleep well वो वहां नहीं जाना चाहता था He did not want to go there वो वहां नहीं जाना चाहता था He did not want to go there एक्जाम के दिन सब लोग टेंशन में रहते हैं Everyone is dense on exam days मेरे बिस्तर के सामने कोई charging board नहीं है There is no charging board in front of my bed मेरे बिस्तर के सामने कोई charging board नहीं है There is no charging board in front of my bed क्या आप मेरे साथ एक सेल्फी लेना चाहेंगे Would you like to take a selfie with me? क्या आप मेरे साथ एक सेल्फी लेना चाहेंगे Would you like to take a selfie with me? क्या जरूरत थी उसे बोलने की? What was the need to speak to him? क्या जरूरत थी उसे बोलने की? What was the need to speak to him? क्या तुम राजस्थान की रहने वाले हो? Are you a resident of Rajasthan? क्या तुम राजस्थान की रहने वाले हो? Are you a resident of Rajasthan? तुम अक्सर मुबाइल चलाते रहते हो You frequently keep using mobile क्या आप कोई अच्छा फल बता सकते हैं? Can you suggest a good fruit? A good fruit हमने कम से कम पूछा तो सही At least we did ask मुश्किल से कभी हम एक दूसरे से लड़ते हैं We rarely fight with each other मैं खाने के लिए कुछ ढून रहा हूँ I am looking for something to eat मैं खाने के लिए कुछ ढून रहा हूँ I am looking for something to eat हर बात की एक हद होती है There is a limit to everything हर बात की एक हद होती है There is a limit to everything आज मेरा खाना बाहर है I am dining out today आज मेरा खाना बाहर है I am dining out today उसने तुम्हारे बारे में बहुत गलत बोला He spoke bad about you तुमने मेरे विच्वास को ठेस पहुचाई है You have betrayed me तुमने मेरे विच्वास को ठेस पहुचाई है You have betrayed me मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा I won't spare you मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा I won't spare you बुरी संगत में रहने से बहतर है अकेली रहना It is better to be alone than in a bad company बुरी संगत में रहने से बहतर है अकेली रहना It is better to be alone than in a bad company तुम्हारी यह सोच मुझे पसंद है I like your thinking चाह तुमने कभी गलती नहीं की Did you never make mistake चाह तुमने कभी गलती नहीं की Did you never make mistake यह सुनकर बहुत अच्छा लगा I am very glad to hear that यह सुनकर बहुत अच्छा लगा I am very glad to hear that तुम लोग जाओ और मजे करो You guys go and have fun तुमने मेरी सारी महनत बेकार कर दी You ruined all my hard work तुमने मेरी सारी महनत बेकार कर दी You ruined all my hard work वो बात करने में लगा हुआ है He is busy in talking तुम्हे क्या लगता है मैं फाल्दू में ही बोल रहा हूँ What do you think I am speaking unnecessarily तुम्हे क्या लगता है मैं फाल्दू में ही बोल रहा हूँ What do you think I am speaking unnecessarily घुमा फिरा कर बाते करना बंद करो Stop beating around the bush घुमा फिरा कर बाते करना बंद करो Stop beating around the bush अच्छा एक काम करो एक और दे दो Okay, do one thing, give one more तो फिर चले जाओ, कौन रोग रहा है तुहे Then go, who is stopping you? तो फिर चले जाओ, कौन रोग रहा है तुम्हे Then go, who is stopping you? मानना पड़ेगा, उसे बहुत knowledge है I have to admit, he has a lot of knowledge मानना पड़ेगा, उसे बहुत knowledge है I have to admit, he has a lot of knowledge कि आपको किसी मदद की जरूरत है Do you need any help? कि आपको किसी मदद की जरूरत है Do you need any help? हो सकता है कोई पार्टी में नहीं आ रहा हो Maybe no one is coming to the party हो सकता है कोई पार्टी में नहीं आ रहा हो Maybe no one is coming to the party अब दुनिया को अकेले नहीं बदल सकते You can't change the world alone एक जूट चुपाने के लिए हजाज जूट बोलना पड़ता है Height one lie, one has to tell a thousand lies एक जूट चुपाने के लिए हजाज जूट बोलना पड़ता है Height one lie, one has to tell a thousand lies इस तरह का आदमी खमंडी होता है Such a man is arrogant कोई तो दोसी है, तुम यह मैं Someone is to blame, either you or I क्या आप स्कूल जा पाएं? Could you go to school? लगता है कि उसके होश ठीकाने नहीं It appears he is of his wits लगता है उसके होश ठीकाने नहीं It appears he is of his wits अब यह मेरे काम की नहीं This is of no use to me now यही आप पर भी लागू होता है That goes for you too यही आप पर भी लागू होता है That goes for you too इस घर के दरवाजे मजबूत है The dose of this house are strong इस घर के दरवाजे मजबूत है The dose of this house are strong उस गाओं के लोग इमानदार है तुमने अपने भविश के लिए क्या सोचा है What have you planned for your career? तुमने अपने भविश के लिए क्या सोचा है? What have you planned for your career? क्या आप कुछ बूलना चाहते हूँ? Do you want to say something? क्या आप कुछ बूलना चाहते हूँ? Do you want to say something? बिकास सवाल पुछना बंद करो Stop asking idiotic questions हमने इस बारे में कभी नहीं सोचा We never thought about this हमने इस बारे में कभी नहीं सोचा We never thought about this तु मीठे से ज़्यादा चटपटा पसंद करते थे You preferred spicy to sweet तु मीठे से ज़्यादा चटपटा पसंद करते थे You preferred spicy to sweet चलो अब सब गलती माफ करते हैं Let's forgive all the mistake now मेहनत के दम पर वह काम्याब हुई She succeeded by dint of hard work मेहनत के दम पर वह काम्याब हुई She succeeded by dint of hard work वह सही सलामत यहां आ चुका है He has come here safe and sound वह सही सलामत यहां आ चुका है He has come here safe and sound उसे यहां बुलाना तुम्हारी अकलमंदी है It is wise of you to call him here उसे यहां बुलाना तुम्हारी अकलमंदी है It is wise of you to call him here चलते चलते मत खाओ Do not eat while walking चलते चलते मत खाओ Do not eat while walking मैं हमेशा सच बुलता हूं I always speak the truth मैं हमेशा सच बुलता हूं I always speak the truth आम तोर पर वह यहां आती है, she usually comes here हम अकसर एक साथ खाना खाते है, we often eat food together वह बहुत बातुनी है, she is too talkative वह बहुत बातुनी है, she is too talkative उसके पास बहुत ज़्यादा ग्यान है, he has too much knowledge वह इतना कमजूर है कि चल नहीं सकता, he is too weak to walk वह इतना कमजूर है कि चल नहीं सकता, he is too weak to walk चाय इतनी गर्म है कि उसे पिया नहीं जा सकता tea is too hot to drink चाय इतनी गर्म है कि उसे पिया नहीं जा सकता tea is too hot to drink यह इतना भारी है कि उसे उठाया नहीं जा सकता this is too heavy to pick up मुझे नहीं पता कि क्या खाऊं और क्या ना खाऊं I don't know what to eat and what not to eat मुझे नहीं पता कि क्या खाऊं और क्या ना खाऊं I don't know what to eat and what not to eat वह मुझे गलस समझ रहा है He is taking me wrong वह मुझे गलस समझ रहा है He is taking me wrong चिंता करने की जरूरत नहीं मैं आ जाऊंगा जरूरत नहीं मैं आ जाओंगा वैसे तुम्हें वहाँ जाना नहीं चाहता था आपने अपनी गरीमा खो दी है यू है लास्ट यू डिगनिटी जादा देर मत खड़े रहो तुम इन दीनों क्या कर रहे हो कुछ पल सुकून के साथ बिताओ कुछ पल सुकून के साथ बिताओ चाहिए जू हो जाए मैं जीतूंगा नो माटर वाट है आपन्स आइ विल विन मैं महनत करूंगा कहीं ऐसा ना हो कि मैं फेल हो जाओ मैं महनत करूंगा कहीं ऐसा ना हो कि मैं फेल हो जाओ वहाँ मत जाओ ये ना हो कि वो तुम्हें डांटी उसे हलका हलका बुखार है उसे हलका हलका बुखार है अगर मेरा बस चलता तो मैं एक टीचर बन दी वो सब तो ठीक है पर तुम अपना होमवर्क कब करोगी वो सब तो ठीक है लेकिन कुछ लोग नियमों का पालन नहीं करते हैं अमेरिका में अभी कितना समय हो रहा है यह मेरे आंख पर लग सकता था आपको वहां जाते रहना चाहिए आपको वहां जाते रहना चाहिए उसे यह प्रैक्टिस जारी रखना चाहिए यह काम किया जाना चाहिए इसे वहां रखा जाना चाहिए इसे वहां रखा जाना चाहिए इस शूट बी प्लेस्ट तेयर ट्रांसलेट इट चलो आज खेलते हैं इसका आप कॉमेट्स में जरूर बता है वीडियो अच्छी लगी तो प्लेस लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें थैंक्यू